Episode की शुरुआत होती है जुमादंग के लोगों से, जहां वो लोग लिमरंग के बारे में बात करते हैं कि जब वो ज़मीन में था ना, मतलब जब वो जिंदा था ना, तब उसने दो या तीन लोग का मर्डर किया था। कैसा रिस्क मैनेजमेंट टीम है ना, मैनेजर हेल से है और दूसरा टीम मेंबर मर्डर है। ये सब सुन के जुनमुंग चिल्लाता है कि क्या तुम लोग ने देखे हो लिमरंग को मारते हुए? नहीं ना, तो फिर बात क्यों कर रहे हो? सब डर के भाग जाते हैं। फिर वो गुस्से में ऑफिस जाता है और गोरन को सब बताता है। तो वो बोलती है कि हाँ, चार लोग को मारा था। वो बोलता क्या सही में? बट लगता नहीं है कि कुछ ऐसा हुआ होगा। वहाँ लिमरंग अपनी मॉम को दूर से ही देखता रहता है। अपनी मॉम को खुश देख के लिमरंग को अच्छा लगता है। फिर वो गोरन को जाके दूसरे डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र का लेटर देता है। मतलब अब वो दूसरे डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र ले रहा है, क्योंकि पिछले एपिसोड के कमीने को मारने पे अब लोग गोरन पे उंगली उठा रहे हैं एंड लिमरंग ये सब नहीं चाहता था, इसलिए वो ट्रांसफ़र ले रहा है। फिर जुनमुंग जाके उसे रोकता है और बोलता है प्लीज़ मत जाओ, अगर तुम जाओगे तो बड़ी बड़ी रिपोर्ट कौन लिखेगा? वो बोलता नहीं लिखना इसलिए जा रहा हूँ। जुनमुंग बोलता फैसला नहीं बदलोगे? वो बोलता जुबान का पक्का हूँ, बोल के चला जाता है। फिर जुनमुंग गोरन को जाके बोलता है कि क्या लिमरंग को हम ऐसे छोड़ देंगे? वो फिर बताती है कि जब वो एस्कॉर्ट टीम में थी तब उसने लिमरंग और उसकी मॉम को एस्कॉर्ट की थी, क्योंकि दोनों क्रिमिनल रहते हैं। लिमरंग मर्डर रहता है एंड उसकी मॉम ने सुसाइड करके गुनाह की थी। जुनमुंग बोलता है कि लिमरंग तो ऐसा नहीं कर सकता, एक्चुअली हुआ क्या था उस टाइम? फिर दिखाता है पहले का, जहां छोटा लिमरंग रोते हुए अपनी मॉम के पास जाता है, क्योंकि दूसरे बच्चे सब उसका नाम का मजाक बनाते थे। फिर उसकी मॉम उसे समझा के उसका मूड ठीक कर देती है। वो फिर दूसरे बच्चों को बताता है कि मेरे नाम का मतलब होता है मेरी मॉम ने लिखना भी सिखाया है। तो वो लोग बोलते हैं झूठे, तुम्हारी मॉम को लिखने कैसे आएगा? उस टाइम पे आम बच्चों को पढ़ना लिखने का हक नहीं रहता था, सिर्फ जो राजा के ख़ानदान से है या फिर उनके पीढ़ियों से है वही पढ़ सकते थे। ये सब जानने के बाद लिमरंग राजे के बेटे के पास जाता है और उनको बोलता है कि प्लीज़ मुझे आप पढ़ना लिखना सिखाओ ना। बट फिर मार खाते हुए घर आता है। उसकी मॉम ये सब देख के टेंशन में आ जाती है। फिर उसकी मॉम एक लेडी से बात कर तो वो उसको बोलती है कि लिमरंग स्मार्ट बच्चा है, इसलिए वो पढ़ना लिखना चाहता है। बट उसकी मॉम कर भी क्या सकती थी, उनको जितना आता था वो अपने बेटे को सिखाती थी। फिर एक दिन जहाँ वो काम करती थी वहाँ वो तीन सिपाही को देखती है जो पहले मुजरिम रहते थे, बट नए गवर्नर ने उन लोग को जेल के बजाय अपना सिपाही बना दिया था।
फिर रात में वो तीनों इनको लेने आते हैं, ये बोल के कि गवर्नर आज भी पीते हुए आपकी बातें ही करते हैं, इसलिए हम लोग के साथ चलिए। फिर दिखाता है पहले का कि वो पहले गवर्नर को ड्रिंक देती थी, उधर काम करती थी, बट गवर्नर नशे की हालत में उनके साथ ज़बरदस्ती करता है। फिर इधर जब वो मना कर देती है जाने से तो वो लोग उसको लिमरंग की धमकी देते हैं, फिर वो उधर जाती है। गवर्नर उसको बोलता है कि रोज़ रात मेरे साथ बिताना, फिर मैं तुम्हारे बेटे को अडॉप्ट कर लूँगा, क्योंकि अगर वो तुम्हारे साथ रहेगा तो कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा। फिर वो बहुत सोचती है, बट जब देखती है कि उसका बेटा अपनी मॉम को बहुत रिस्पेक्ट करता है तो वो गवर्नर को जाके मना कर देती है। वो उसको बोलता है कि अगर ये फैसला लोगे तो याद रखना तुम्हारा बेटा तुमसे भी बदतर ज़िंदगी जिएगा। वो गुस्से में उस पर पानी फेंक देती है और बोलती है कि अगर मेरे बेटे का बाल भी बाका किए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, बोल के चली जाती है। फिर गवर्नर अपने सिपाही को ऑर्डर देता है कि उसको अच्छा सबक सिखाओ। वहाँ दूसरे बच्चे लोग जाके लिमरंग को बोलते हैं कि तुम्हारे फादर मारे नहीं है, बल्कि कोई फादर ही नहीं है, तुम्हारी माँ महल जाती है रात में, इसलिए उनको पढ़ना लिखना भी आया है। वो लोग इतना बुरा बोलते हैं कि लिमरंग वो लोग को बहुत मारता है। फिर दिखाता है जब वो तीन सिपाही उसकी मॉम को लेने आए थे तो वो लोग की सारी बातें लिमरंग भी सुन लेता है, तो वो बहुत ही गुस्से में रहता है कि मेरी मॉम ऐसा नहीं कर सकती है। वहाँ सिपाही लोग उसके घर आते हैं, वो देख के वो डर जाती है। फिर लिमरंग घर आता है तो वो लोग को जाते हुए देखता है तो अपनी मॉम से सवाल करने लगता है कि क्या आप दूसरे आदमियों को बुलाते हो मेरे जाने के बाद। अंदर बेचारी रोती रहती है क्योंकि वो लोग ने उनका रेप किए थे। बाहर वो अपनी मॉम को कोसता ही रहता है कि अगर मैं अच्छी जगह जन्म लेता था तो आज मैं भी पढ़ लिख पाता था, आप जैसी माँ होना एक बेइज्जती और शर्मिंदा वाली बात है। अंदर वो बहुत रोती है और अपने बच्चे से ये सब सुन के वो बर्दाश्त नहीं करती है तो सुसाइड कर लेती है। वो देख के लिमरंग शॉक हो जाता है। फिर दिखाता है जब लिमरंग बड़ा हो जाता है वो एक जगह काम करता है जहाँ सब ड्रग लेते हैं, उस जगह का वो देख रेख करता है। वो फिर ओनर से पूछता है कि सब ड्रग पे कैसे ज़िंदा रहते हैं। वो फिर बताता है कि ड्रग इसलिए लेते हैं कि वो लोग सच्चाई को छुपा सके, बट ड्रग की लत खराब होती, इसलिए तुम मत लेना। फिर लिमरंग अपने पुराने घर जाता है ऐसा ही देखने, उधर वो वही लेडी से मिलता है। वो उसको बोलती कि तुम कैसे आए इतने दिन बाद। वो बोलता है उस औरत के लिए तो बिल्कुल नहीं आया हूँ, जब वो मरी थी तब से मैंने उनको मॉम बोलना छोड़ दिया था। वो उसको बोलती है ऐसा कैसे बोल सकते हो तुम, उसने तुम्हें सिर्फ पाली थी, अगर वो कमीनों ने बुरा काम नहीं किए रहते थे तो आज तुम और तुम्हारी मॉम खुश रहते थे। वो फिर उनसे पूछता है कि क्या मतलब। तब फिर वो लेडी सब बताती है। अब लिमरंग बहुत रोता रहता है, पछतावा जो उसे होता है।
फिर वो गुस्से में जाके गवर्नर को मार देता है एंड बाद में जाके उस तीनों सिपाही को भी। वो इतना शौक में रहता है कि वो भी ड्रग पे जिंदा रहने लगा था। फिर उसके बाद वो मर जाता है। फिर गोरन उसको एस्कॉर्ट करती है। वो फिर अपनी मॉम के बारे में पूछता है कि क्या मैं उनसे मिल सकता हूँ। तब जाके गोरन बताती है कि उनको मैंने ही एस्कॉर्ट की थी। उसकी मॉम लिमरंग से शुरू से प्यार नहीं करती थी क्योंकि लिमरंग की वजह से उन्हें बहुत कुछ सहे थे, बट बाद में वो बच्चे से प्यार किए बिना भी वो बेचारी नहीं रह पाई। लिमरंग ये सब सुन के बहुत रोने लगता है। फिर वो grim reaper बनने का फैसला लेता है कि अगर उसकी मॉम का दूसरा जन्म हुआ भी तो एटलीस्ट अपने मॉम को वो दूर से देख सके। लिमरंग को गोरन के अंडर ही काम करना रहता है, बट वो न्यू था तो गोरन उसे दूसरी टीम भेजती है जहाँ मरे हुए लोग का रिकॉर्ड रखते हैं कि हो सके तो शायद वो अपनी मॉम का पुनर्जन्म का रिकॉर्ड देख सके। फिर वो लिमरंग को पागिल से मिलाती है। फिर जब बाद में डायरेक्टर रिस्क मैनेजमेंट टीम बनाती है एंड उसका मैनेजर गोरन को, तो ये सुन के लिमरंग भी टीम ज्वाइन करता है कि अगर उसकी मॉम ने फिर से सुसाइड करने की कोशिश की तो एटलीस्ट इस बार वो उन्हें बचा सके। इसलिए लिमरंग आठ ही घंटे काम करता था। उसके बाद वो अपनी मॉम को ढूंढने जाता था। ऐसा बोलते हैं कि अगर एक पर्सन सुसाइड करके मरा हो तो हो सकता है वो अपने अगले जन्म भी वही करे। एंड ये इसलिए होता है कि पिछले जन्म का कुछ चोट जो बहुत गहरा होता है, दर्द उतना गहरा होता है जो पुनर्जन्म में इफेक्ट करता है। वहाँ लिमरंग की मॉम वैसी हालत में भी काम करती है तो लिमरंग जाके उन उनसे कपड़े खरीदता है। वो उसका नाम पढ़ के बोलती है कि बहुत यूनिक नेम है, जैसा पहले उसकी मॉम बोलती थी। फिर ये सोच के वो इमोशनल हो जाता तो जल्दी से भाग जाता है। फिर वो सारा सामान ऑफिस में से लेके जाता रहता है। जुनमंग उसे फेयरवेल पार्टी देना चाहता था तो वो लोग जाते रहते हैं, बट फिर रास्ते में लिमरंग अपनी मॉम को देखता है तो पार्टी की जगह पीने जाता है। जुनमंग उसे समझाता है कि खुद को मत कोसो, अभी वो अच्छी लाइफ जी रहे हैं। बट बट लिमरंग वही बोलता है कि मेरी वजह से वो मरी है, मैंने ही उनको मारा हूँ, क्योंकि उसने अपनी मॉम को बहुत बुरा भला जो बोला था। ये सोच के लिमरंग एक कोने में जाके बहुत रोता है, उनको सॉरी बोलता रहता है। वहाँ उसकी मॉम की डिलीवरी होती है एंड उसके एक महीने बाद उनका रेड अलर्ट ऐप में केस आता है, मतलब सुसाइड का। एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। सो नेक्स्ट एपिसोड में देखते हैं कि क्या लिमरंग रिस्क मैनेजमेंट टीम वापस ज्वाइन करके अपनी मॉम को इस बार बचा पाएगा कि नहीं।
तो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.